नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका एक बार फिर से स्वागत है BYJU'S exam prep IAS Hindi के यूट्यूब चैनल पर। आज की इस बड़ी खबर पे हम लोग चर्चा करेंगे न्यू स्टार्ट ट्रीटी के ऊपर। जैसा कि आपको पता है, रशिया ने सस्पेंड कर दिया है न्यू स्टार्ट ट्रीटी को। बिल्कुल बेसिक से बताऊंगा न्यू स्टार्ट क्या होता है, क्या इसके पहले कोई स्टार्ट था जो कि पुराना हो चुका था, उसको बाद में नया बनाया गया। पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, एक एक चीज क्लियर हो जाएगी। बेसिकली ये जो स्टार्ट ट्रीटी है ये है क्या? देखिए, आपको पता है 1991 का जो दौर चल रहा था, जिस समय दो महाशक्तियां यानी कि एक तरफ यूएस और दूसरी तरफ यूएसएसआर, बड़े ध्यान से समझने का प्रयास करिएगा, यहां पर रशिया नहीं है, यहां पर इस समय सोवियत संघ है। जब पहली बार स्टार्ट ट्रीटी साइन हुई है उस टाइम पे ये यूएसए और यहां पर यूएसएसआर था, ठीक है। दोनों के बीच में जिस तरीके का शीत युद्ध चल रहा था उस दौरान ये हुआ कि भाई थर्ड वर्ल्ड वॉर ना स्टार्ट हो जाए, इसके लिए दोनों देशों को आगे आना पड़ेगा और अपने अपने जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं या जो इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं जिनसे बहुत ज्यादा तबाही मच सकती है, एक दूसरे के सामने उसका डेटा रखना होगा और उसको समाप्त करने का, धीरे धीरे उसको समाप्त किया जाएगा। इसके लिए दोनों देश आगे आए थे और स्टार ट्रीटी जो थी इसको साइन किया गया था। बेसिकली इसका फुल फॉर्म क्या था? स्ट्रेटेजिक आर्म रिडक्शन ट्रीटी। यहां पर नाम से ही आपको समझ में आ गया होगा कि जो भी आर्म्स हैं उनको क्या करना है, रिड्यूस करना है। तो ये अगर बात करी जा रही है 1991 में इस टाइप की बात हो रही थी और उन्नीस सौ चौरानवे, 1994 में इस ये फोर्स में आ गई। इसके अंदर कुछ नियम बनाए गए, कुछ रिस्ट्रिक्शन बनाए गए कि भाई साहब आप भी अपने हथियारों को कम करेंगे और हम भी अपने हथियारों को कम करेंगे। तो यहां पर बेसिकली दो टाइप के हथियारों की बात हो रही थी। एक तो आईसीबीएम मिसाइल्स की, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, आपको पता है नाम में ही इंटरकॉन्टिनेंटल आ रहा है, इसका मतलब एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप तक जाने की क्षमता है इनके अंदर। और दूसरा जो यहां पर न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं, ठीक है। तो आईसीबीएम की अगर बात करेंगे तो इनकी लिमिट रखी गई थी 1600 के आसपास और न्यूक्लियर वॉरहेड्स जो है वो 6000 इनके अंडर में रखा जाएगा। इससे ऊपर जिसके पास भी हथियार हैं वो धीरे-धीरे कम करेगा। अच्छा, ये तो बात हो रही है 1991 की। एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा, 1987 ये वो दौर है जब यहां पर यूएसए और यूएसएसआर के बीच में एक और ट्रीटी साइन हुई थी जिसको बोलते हैं आईएनएफ ट्रीटी, ठीक है। इसका भी नाम याद रखिएगा, एग्जाम में पूछ सकते हैं। आईएनएफ का यहां पे मतलब होता है intermediate range nuclear force treaty. इसमें क्या होता है, 300 से लेकर 3400 मील, ठीक है, इतनी डिस्टेंस की जो मिसाइल्स होती हैं जो बेसिकली ग्राउंड से छोड़ी जाएंगी, तो ऐसी क्रूज मिसाइल्स, बड़े ध्यान से समझिएगा, आईसीबीएम में तो बैलिस्टिक मिसाइल की बात होती है, बट आईएनएफ जो ट्रीटी थी इसमें क्रूज मिसाइल्स और उन जिनकी रेंज इतनी होगी, इनको प्रतिबंधित कर दिया गया था। बेसिकली इनका जो निर्माण है, इनका जो कंस्ट्रक्शन है, बट 1987 में ये दोनों देशों ने साइन करी, परंतु यहां पर 2019 में अमेरिका इस ट्रीटी से खुद को उसने बाहर कर लिया। तो कहीं ना कहीं एक ये भी पॉइंट है कि देखिए दो महाशक्तियां जब ऐसे ट्रीटी को साइन कर रही हैं और उसमें अगर एक भी महाशक्ति इस ट्रीटी से बाहर होती है तो दूसरा वाला, दूसरे वाले को ये एक मैसेज मिल जाता है कि ठीक है आज आप बाहर हो रहे हो, कल हम भी किसी इंपॉर्टेंट ट्रीटी से स्वयं को बाहर कर सकते हैं। खैर इस ट्रीटी को याद रखिएगा। अब जैसा मैंने आपको बताया कि 1994 में स्टार्ट वन जो थी वो एक्टिवेट हुई थी और ये चली है पूरा 2009 तक। 2009 में आके जब स्टार ट्रीटी जो है वो एक्सपायर हो रही है, इसके दौरान यहीं पर ही एक नई ट्रीटी भी आई थी, वो कुछ ही टाइम के लिए आई थी, जैसा कि यहां पर देख सकते हो 2002 में। इसको बोलते हैं strategic offensive reduction treaty SALT, ठीक है, बट ये बहुत जल्दी इसको भी समाप्त कर दिया गया। अब जब ये 2009 में एक्सपायर हो जाएगी तो उसके बाद अब एक नई ट्रीटी की बात होगी। तो यहां पर दोनों देश जो हैं वो इसी नाम से एक नई ट्रीटी स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट टू, या बेसिकली इसको नाम दिया जा रहा है न्यू स्टार्ट। ये जो न्यू स्टार्ट ट्रीटी है तो आप ध्यान दीजिएगा 2009 में इसके बारे में बात होने लग रही थी, मगर ये एक्टिवेट कब हो रही है? ये एक्टिवेट हो रही है 2011, 5 फरवरी 2011। सेम काम इसमें भी हो रहा है कि भाई अब जो लिमिट हमने डिसाइड करी थी, जो मैंने अभी आपको बताई कि आईसीबीएम 1600 और न्यूक्लियर वॉरहेड 6000, तो इसमें भी यहां पर लिमिट जो थी वो बनाई गई थी। एक बार उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो यहां पर देखिए जो आईसीबीएम्स हैं, ठीक है, इनको 1600 से भी लेस करके कितना कर दिया गया, 700। यानी कि यहां पर जो डिप्लॉयड है, एक बड़ी अच्छी बात लिखी, इसको देखिएगा, डिप्लॉयड का मतलब होता है ये एक्टिव केसेस में है, कभी भी कोई ऐसी बात होगी तो इनको तुरंत लॉन्च करा जा सकता है। यहां पर स्टॉक की बात नहीं हो रही कि आपके पास कितने हथियार हैं, नहीं, ऑपरेशनल कितने हैं, एक्टिव कितने हैं, उसको बोला जा रहा है, यानी कि कितने आपने डिप्लॉय कर रखे हैं आईसीबीएम। तो 700 की लिमिट करनी है। दूसरा, जो न्यूक्लियर वॉरहेड्स स्टार ट्रीटी 1 में 6000 के आसपास थे, उसको भी कम करके देखिए 6000 से सीधे 1550 न्यूक्लियर वॉरहेड्स करने हैं। अब सोच के देखो 700 तो आपके पास मिसाइल्स होंगी और इसमें लगाने वाले जो वॉरहेड्स होते हैं वो यहां पर 1550 करे जा रहे हैं। इसी तरीके से जो लॉन्चर्स होते हैं ना आईसीबीएम के, जैसे आपने देखा होगा एस फोर हंड्रेड का भी अपने लॉन्चर होते हैं, तो ये जैसे आप ट्रक देख पा रहे हो तो इसके अंदर लॉन्चर लगे होते हैं जिसके अंदर से मिसाइल निकल रही है। तो ये जो डिप्लॉयड और नॉन डिप्लॉयड दोनों टाइप के जो लॉन्चर्स हैं, इनकी कैपेसिटी भी आपको 800 करनी है। अब सोच के देखिए कि जब हम लोग स्टार वन की बात करते हैं तो उसमें हथियारों को आईसीबीएम 1600, न्यूक्लियर वॉरहेड 6000, ये करने की बात करी जा रही है 1994 से, यानी घटा के इतना करा जाएगा। तो सोच के देखिए कि पहले इनके पास कितने हथियार रहे होंगे। एक ग्राफ के तौर पे आपको दिखाता हूं, यहां पर आप देख पा रहे होगे 1977-78 ये वाला टाइम आप देखिए कितना पीक पर है। जो रेड कलर से आपको पोर्शन दिख रहा है ये स्टॉक पाइल है, ठीक है। स्टॉक पाइल का मतलब है हथियारों का कितना भंडार है। यहां पर 40,000 से ज्यादा हथियार आपको देखने को मिलेंगे। यूएस का स्टॉक पाइल ब्लू कलर से आपको देखने को मिलेगा। अगर आप इसमें 1991 की बात करो तो यहां पर पहली स्टार ट्रीटी जो थी उस वो आई, और ये खत्म कब हो रही है, 2009 में। तो आप सोच के देखो यहां पर अगर ये तो स्टॉक पाइल की बात हो गई, जो डैश लाइन आप देख रहे हो ना ये डिप्लॉयड है। तो अगर केवल डिप्लॉयड को भी आप देखोगे तो टू नाइनटीन नाइंटी वन में जो डिप्लॉयड है वो आपको इधर दिख रहे होंगे 8000 से 10000 तक। सोच के देखिए 8000 से ये कम होके आ गए हैं कुछ 4 या 3000 या 4000, यानी कि 50% हथियार जो थे वो यहां पर रिड्यूस करे गए, उनको नष्ट किया गया। तो एक तरह से देखा जाए तो स्टार ट्रीटी में बहुत अच्छी उसका एक आउटपुट देखने को मिला। इसी तरीके से अगर न्यू स्टार्ट ट्रीटी का आप प्रोग्रेस देखोगे तो यहां पर यह प्रोग्रेस दिखाया गया है कि देखिए यहां पर ऑपरेशनल और ऑपरेशनल थे 1968, उनको रिडक्शन कितना करा गया 1550 में। इसी तरीके से रशिया के पास 2600 से ज्यादा थे, उनको भी रिड्यूस करके 1550 में लाया गया। तो ओवरऑल 30% स्टार वन में तो हमें ज्यादा सक्सेस देखने को मिल रही है, ठीक है, और स्टार जो टू है उसमें हमें 30% के आसपास रिडक्शन हथियारों में देखने को मिल रहा है। और अगर इस ट्रीटी के अंदर की बात करें तो मैंने आपको बताया कि भाई जो लिमिट्स थी वो भी डिसाइड करी गई, ठीक है। उसके अलावा कुछ और नियम बनाए गए। अब मान के चलिए कि ए और बी दो देश हैं, ठीक है, दोनों के बीच में एक पैक्ट साइन होता है और दोनों एक दूसरे से इतनी दूर हैं। अब दोनों को एक दूसरे पर ट्रस्ट नहीं है कि भैया हमने तो साइन कर दिए बट हमें तुम्हारे ऊपर भरोसा नहीं, तुम हथियारों को कम कर रहे हो कि नहीं। तो उसके लिए भी यहां पर प्रावधान क्या था, 18 ऑनसाइट इंस्पेक्शंस पर ईयर, यानी कि ए जो है, मान लो ये यूएसए है और ये हमारा रूस है, तो यहां से एक टीम भेजी जाएगी रूस में। 18 बार ये लोग इंस्पेक्शन रूस के अंदर का कर सकते हैं, जहां जहां पर आईसीबीएम वगैरह जहां पे डिप्लॉयड होते हैं वहां पे। इसी तरीके से रूस की टीम जो है वो यूएसए आके 18 बार इंस्पेक्शन कर सकती है। यहां पर आपको यह भी ध्यान देना है, इंस्पेक्शन जो होते हैं ना, इंस्पेक्शन का मतलब होता है जांच करना। ये जांच दो टाइप की यहां पर होती है, ये भी जान लीजिए। पहला टाइप होता है टाइप वन जिसको बोलते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें एक टीम यूएसए से गई रूस के अंदर, अगर ये टाइप वन का इंस्पेक्शन करने गई है तो ये रूस के अंदर वो सारी जगह देखेगी जहां पर आपने मिसाइल्स डिप्लॉय कर रखे हैं, और वो सारी भी जगह देखेगी जो नॉन डिप्लॉयड स्ट्रेटेजिक सिस्टम है। दूसरे टाइप का जो इंस्पेक्शन होता है वो केवल अगर मान लीजिए यूएसए के अंदर से टीम जा रही है और वो टाइप टू इंस्पेक्शन करने जा रही है तो वो केवल नॉन डिप्लॉयड स्ट्रेटेजिक सिस्टम्स को यहां पर चेक करेगी। 2023 फरवरी का डेटा है, यानी कि स्टार टू जो ट्रीटी है उसके अंदर जो ये 18 ऑनसाइट इंस्पेक्शंस की बात करी जा रही है, अब तक 328 बार टोटल दोनों देशों ने एक दूसरे का इंस्पेक्शन कर रखा है। इसी के साथ साथ 19 बार दोनों देश मीटिंग कर चुके हैं। 42 टाइम्स दोनों के बीच में जो बायलैटरल डेटा एक्सचेंज होता है कि एक तरफ से मिसाइल का डेटा एक्सचेंज करना, वो हो चुका है। अब जैसा कि आप इस फिगर में देख पा रहे हो, डिप्लॉयड आईसीबीएम की बात हो रही तो इसकी लिमिट 700 थी। यूएस की बात करें तो इनके पास 659 थे और 540 थे, तो ट्रीटी की लिमिट के अंदर रहे। यहां पर अगर न्यूक्लियर वॉरहेड्स की बात करेंगे तो वो 1550 थे, दोनों ही इस लिमिट के अंदर रहे। तो अगर ओवरऑल देखा जाए तो देखिए ट्रीटी तो सक्सेसफुल रही, क्योंकि आपने जैसा इस ग्राफ में देखा कितनी ज्यादा मात्रा में हथियार जो थे दोनों के पास स्टॉक पाइलअप था और वो कहां से कहां घट के आ गया। तो ये ट्रीटी अगर आगे भी कंटिन्यू रहती तो ये तो बहुत अच्छा रहता। अब अगर वर्ल्ड में दूसरे देशों की बात करें तो आप देख पा रहे हो रशिया के अंदर जो टोटल न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं वो 6000 के अप्रॉक्सीमेट है। यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर 5400 के आसपास, चाइना फोर्थ नंबर पे फ्रांस आता है। भारत की अगर बात करते हैं तो यहां पर भी 160 न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं। बट अब जैसा कि पुतिन ने डिक्लेयर कर दिया है कि वो अब न्यू स्टार्ट ट्रीटी से पूरी तरीके से अलग हो चुके हैं, उसको सस्पेंड कर दिया उन्होंने, तो ये साफ साफ दर्शाता है कि यूएसए और रूस के बीच में फिर से एक तनाव की स्थिति देखी जा सकती है। आशा करता हूं जो मैंने चीजें आपको बेसिक बताने का प्रयास किया है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए, आज मिसाइल्स की बहुत बातें हो गई, तो मेरे को आप बताइए कि क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइल दोनों में मेन डिफरेंस होता क्या है। आज का सेशन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। आपसे मुलाकात होगी बिग न्यूज के अगले सेशन में एक नए बर्निंग टॉपिक के साथ। तब तक आप अपनी पढ़ाई करेंगे, स्वस्थ रहेंगे और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अपने माता-पिता का बहुत सारा ध्यान रखेंगे। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।